आईपीएल 2022 की चैंपियन गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2023 के ऑक्शन टेबल पे कैसा किया है परफॉर्म। हालांकि गुजरात टाइटंस ने आज के दिन का पहला खिलाड़ी खरीदा था, जहां उन्हें मात्र दो करोड़ की रकम में केन विलियमसन मिले। इसी के साथ में गुजरात टाइटंस ने आईपीएल के इतिहास में खरीदा है आयरलैंड का पहला खिलाड़ी जोशुआ लिटिल के रूप में। लेकिन इसके अलावा ऑक्शन टेबल की अच्छी परफॉर्मेंस के बाद कैसी नजर आ रही है हार्दिक पांड्या की गुजरात टाइटंस 2023 में जाने के लिए? क्या इस टीम के साथ एक बार फिर से खिताब को अपने नाम पे कर सकता है गुजरात या फिर उससे जाएगा चूक? जानने के लिए आईपीएल 2023 में गुजरात की नई टीम देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
पहले सीजन में ही खिताब अपने नाम कर चुकी गुजरात टाइटंस के लिए अपने टाइटल को डिफेंड करने की चुनौती होगी। इससे पहले कि सिर्फ मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स ही ऐसा कर पाने में कामयाब हुई हैं। ऐसे में हार्दिक पांड्या की अगुवाई में गुजरात टाइटंस के लिए ये कहीं से भी आसान नहीं होगा। डिफेंडिंग चैंपियंस गुजरात भी आरसीबी की ही तरह कोई ज्यादा बदलाव के मूड में नहीं दिखी। ऑक्शन से पहले टाइटंस ने सिर्फ चार खिलाड़ियों को ही रिलीज किया, बाकी सारे नाम गुजरात ने रिटेन कर लिए थे। कप्तान हार्दिक पांड्या, उप कप्तान राशिद खान, स्टार ओपनर शुभमन गिल, दो बेहतरीन फिनिशर डेविड मिलर और Rahul Tewatia, wicketkeeper Matthew Wade और रिद्धिमान साहा समेत अपने कोर टीम का साथ गुजरात ने बनाए रखा है। इनके अलावा अनुभवी तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी, युवा भारतीय तेज गेंदबाज Yash Dayal, West Indian speedster Alzarri Joseph, R Sai Kishore, Vijay Shankar, Indian middle order batter Sai Sudharsan, Jayant Yadav, युवा अभिनव मनोहर तेज गेंदबाज प्रदीप सांगवान, युवा गेंदबाज दर्शन नालकंडे और अफगानिस्तान के मिस्ट्री स्पिनर नूर अहमद गुजरात की उसी चैंपियन साइड का एक बार फिर हिस्सा बनेंगे। हालांकि अपने लगभग सभी खिलाड़ियों को रिटेन करने के बावजूद गुजरात के पर्स में उन्नीस करोड़ और पच्चीस लाख रुपए खर्च करने के लिए बाकी थे और इसमें से टाइटंस कम से कम सात खिलाड़ियों को खरीद सकती थी। ऐसे में गुजरात टाइटंस ने नीलामी में सबसे पहले न्यूजीलैंड के पूर्व टेस्ट कप्तान केन विलियमसन पर अपना दांव लगाया और केवल दो करोड़ की बेस प्राइस पर विलियमसन गुजरात के हो गए। वहीं एक अच्छी तेज गेंदबाजी साइड मानी जाने वाली गुजरात ने नीलामी में वही रणनीति अपनाई। पहले शिवम मावी के रूप में एक युवा उभरता हुआ भारतीय गेंदबाज छह करोड़ में अपने पाले में किया और फिर आयरलैंड के नई सनसनी जोशुआ लिटिल को चार करोड़ चालीस लाख में खरीद कर एक अच्छी खरीदारी की। इसके अलावा बैकअप विकेट कीपर के लिए के एस भरत को एक करोड़ बीस लाख और कैरिबियन ऑलराउंडर ओडियन स्मिथ को पचास लाख में टाइटंस ने खरीदा। इनके अलावा उर्वी पटेल और तेज गेंदबाज मोहित शर्मा को भी गुजरात ने अपने खेमे में किया है। ऐसे में आईपीएल 2023 के लिए गुजरात टाइटंस की संभावित प्लेइंग इलेवन पर एक नजर डालें तो शुभमन गिल के साथ रिद्धिमान साहा या के एस भरत में से कोई एक बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज ओपन करते हुए नजर आ सकता है, जबकि केन विलियमसन के आने से गुजरात की तीन नंबर की गुत्थी सुलझ सकती है। वहीं हार्दिक पांड्या, डेविड मिलर और राहुल तेवतिया की तिकड़ी पर गुजरात की बल्लेबाजी का दारोमदार रहेगा, जबकि उपकप्तान।
राशिद खान और साई किशोर स्पिन गेंदबाजी का जिम्मा संभालेंगे। इसके अलावा तेज गेंदबाजी में मोहम्मद शमी और अल्जारी जोसेफ मौजूद होंगे, जबकि यश दयाल या शिवम मावी में से कोई एक नाम तीसरे तेज गेंदबाज की भूमिका निभाते नजर आ सकता है। ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या गुजरात अपना टाइटल डिफेंड करने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।